की जा रही जिन्होंने इस माहौल को बिगाड़ने की उत्पात मचाया था मंगलवार को। और अब इस पर एक्शन लेते हुए 200 उपद्रवी हिरासत में लिए जा चुके हैं और 22 केस जो है वो दर्ज हो चुके हैं। और इस बीच एक और बड़ी खबर का रुख कर लेते हैं, जहाँ पर दिल्ली हिंसा पर अब कंगना ने भी ट्वीट किया है और फिर दिलजीत दोसांझ पर निशाना साधा है। कंगना का दिलजीत दोसांझ पर पलटवार। तो किसानों का प्रदर्शन, दिलजीत के चेहरे पर थप्पड़, यूजर के बयान पर कंगना का रिएक्शन, यही तो वो चाहता था। तो actress Kangana Ranaut social media पर एक बार फिर से एक्टिव होती दिखाई दे रही है। तो कंगना का ये वो ट्वीट है जिसके जरिए एक बार फिर सिंगर दिलजीत दोसांझ को निशाने पर लेती दिख रही है कंगना रनौत। तो जिस तरह से ट्विटर वॉर जो है दोनों के बीच देखा गया था, अब उसी कड़ी में आगे बढ़ते हुए कंगना ने दिलजीत दोसांझ का पलटवार किया है और पलटवार करते हुए उन्होंने कहा कि जो मंगलवार को स्थिति देखी गई थी राजधानी दिल्ली में, कहीं ना कहीं यही वो चाहता था। इसका जिम्मेदार उन्होंने ठहराते हुए ये शब्दों का इस्तेमाल अपने ट्वीट के जरिए किया है और ये ट्वीट जो है वो इस वक्त Social Media पर काफी वायरल हो रहा है। तो अपनी मुखर होकर अपनी बातें जो है कंगना रनौत रखती नजर आती हैं और एक बार फिर से वो Social Media पर एक्टिव दिख रही हैं, क्योंकि अगर बीते दिनों की बात करें तो कुछ समय के लिए उनके ट्विटर हैंडल को जो है बैन कर दिया गया था, लेकिन अब एक बार फिर से Social Media पर एक्टिव हो गई है कंगना रनौत। और किसान आंदोलन की वजह से एक समय दिलजीत दोसांझ के निशाने पर आई एक्ट्रेस अब जोरदार पलटवार करती दिख रही हैं। तो गणतंत्र दिवस के मौके पर हुए हिंसक प्रदर्शन के बाद से ही कंगना रनौत लगातार इस आंदोलन पर सवाल खड़े कर रही हैं, कभी वीडियो जारी कर रही हैं तो कभी दनादन ट्वीट कर रही हैं। और अब कंगना रनौत ने एक बार फिर दिलजीत दोसांझ पर निशाना साधा है। एक यूजर ने दिलजीत पर गुस्सा जाहिर करते हुए कहा था, किसानों का प्रदर्शन दिलजीत के चेहरे पर थप्पड़ है। और इसी यूजर के अपने ट्वीट में कंगना रनौत को भी उसने टैग किया हुआ था और ऐसे में एक्ट्रेस ने इस पर रिएक्ट करते हुए ट्वीट किया है, दिलजीत दोसांझ पर हमला बोला है। और उन्होंने इस बार दिलजीत पर हमला करने के बजाय देशवासियों पर भी सवाल खड़े किए। कंगना ने कहा कि दिलजीत के चेहरे पर थप्पड़ नहीं, यही तो वो चाहता था, उसे जो चाहिए था वो इस देश ने थाली में सजा कर दे दिया। तो एक्ट्रेस का ये ट्वीट सो, Social Media पर इस वक्त काफी वायरल हो रहा है। तो कंगना ने एक बार फिर जो है बेबाकी से अपनी बात रखते हुए दिलजीत दोसांझ को निशाने पर लिया है। तो जिस तरह से बीते दिनों हाल ही में ट्विटर वॉर जो है दोनों के बीच, सिंगर दिलजीत दोसांझ और कंगना रनौत के बीच देखा गया था, उसके बाद अब एक बार फिर से Social Media पर कंगना रनौत एक्टिव दिखाई दे रही है। हर मुद्दे पर वो अपनी बात बड़ी मुखरता के साथ रखती नजर आती है और इस बार उनके निशाने पर न सिर्फ दिलजीत दोसांझ बल्कि देशवासी भी नजर आ रहे हैं। और उन्होंने एक इस ट्वीट के जरिए एक फोटो भी पोस्ट किया है जिसमें आप देख सकते हैं पुलिसकर्मियों पर लाठी डंडे लेते ये उपद्रवी नजर आ रहे हैं। और इसी के साथ उन्होंने यूजर के इस पोस्ट पर रिएक्शन दिया है कि दिलजीत दोसांझ के मुंह पर थप्पड़ नहीं बल्कि देशवासियों का कहीं ना कहीं ये पूरा किया हुआ है, क्योंकि दिलजीत दोसांझ जैसे लोग यही चाहते थे और वही उनको थाली में परोसकर दे दिया गया है। तो ये वो ट्वीट है जो कंगना रनौत की तरफ से किया गया है और इस वक्त कंगना का जो ट्वीट है वो Social Media पर छाया हुआ है। तो जिस तरह से दिल्ली हिंसा पर ये कंगना ने ट्वीट किया है उसके बाद कहीं ना कहीं वो सवालों के घेरे में भी जरूर है, लेकिन उन्होंने दिलजीत दोसांझ का एक जबरदस्त पलटवार किया है।